हेलो फ्रेंड्स यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे जरू सब्सक्राइब करें नमस्कार दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि आप सभी स्वस्त होंगे तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी को बताने वाली हूँ एक और नए आईरवेदे को प्चार के बारे में तो दोस्तो आज का यह जो वीडियो है वह है ऐसी महिलाओं के लिए फायदे मन्द होने वाला है जो की नौजात सिसू की मा है और यदि उनकी बच्चे के लिए वो दूद नहीं उनका बोडी नहीं बना पाती है तो आप इसके लिए क्या उपचार अपना सकती है दोस्तो इसमें जो पहलों पायवे गाजर का जो दूद पिलाने वाली मताए होती है उन्हें गाजर के रश का सेवन करना चाहिए तो इससे दूद बगता है और आपके सरीर के लिए भी यह बहुती लावदायक होता है इसके साथ ही प्याज का सेवन करना भी आपके लिए लाफदायक होता है भोजन के साथ आप कच्चे प्याज का अधिक से अधिक मात्रा में सेवन करें तो इससे मताओं का दूद बढ़ता है और जब भी भोजन करें तो भोजन के साथ कच्चा प्याज भी चरूर खाए तो दोस्तो ये थे दो बहुत यासान से उपाए जो कि ऐसी महिलाओं को खाने में लाफदायक होंगे ऐसी महिलाओं को खाने से लाब होगा और इसके साथ ही यदि आपको किसी और तरह की सारी रिक्समस्याय होती है तो भी आपको इसमें लाब होता है तो दोस्तो ये थी छोटी सी जानकारी उमेद करती हूँ आपको पसंद आई होगी यदि यह जानकारी आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और वैल आइकन को भी दवाईए ताकि इसी तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास तक पहुंच सके